Dragonflies Odonata क्रम से संबंधित कीड़े हैं, जिनमें डैमफ्लाइज भी शामिल है। इन कीड़ों की विशेषता उनके लंबे, पतले शरीर, बड़ी मिश्रित आँखें और दो जोड़ी पंख है। Dragonflies अपनी चपलता और प्रभावशाली उड़ान क्षमताओं के लिए जाने जाते हैं, जिनमें मंडराना, तेज त्वरण और उड़ान में तेज मोड़ शामिल है। Dragonflies के बारे में कुछ मुख्य तथ्य इस प्रकार हैं। एक जीवन चक्र Dragonflies अपूर्ण कायापलट से गुजरते हैं, जिसमें तीन चरण होते हैं, अंडा, निम्फ या लार्वा और वयस्क। निम्फ जलीय होते हैं और मीठे पानी के वातावरण जैसे तालाबों, झीलों और झरनों में रहते हैं, जहां वे छोटे जलीय जीवों का शिकार करते हैं। कई मोलों के बाद निम्फ पानी से बाहर निकलते हैं और वयस्क Dragonflies में बदल जाते हैं। दो वयस्क अवस्था वयस्क Dragonflies अत्यधिक कुशल शिकारी होते हैं, जो मुख्य रूप से मध्य हवा में मच्छरों और मक्खियों जैसे अन्य उड़ने वाले कीड़ों को खाते हैं। वे अपनी असाधारण दृष्टि के लिए जाने जाते हैं, जिससे वे बड़ी सटीकता से शिकार का पता लगा लेते हैं। तीन पंख Dragonflies के दो जोड़ी झिल्लीदार पंख होते हैं, जिनका उपयोग वे उड़ने के लिए करते हैं। प्रजातियों के आधार पर उनके पंखों का फैलाव कुछ सेंटीमीटर से लेकर एक फुट से अधिक तक हो सकता है। उनके पंख स्वतंत्र रूप से घूम सकते हैं, जिससे उड़ान के दौरान सटीक नियंत्रण संभव हो पाता है। चार रंगीन और विविध Dragonflies रंगों और पैटर्न की एक विस्तृत श्रृंखला में आते हैं, जिससे वे देखने में आकर्षक कीड़े बन जाते हैं। उनके जीवंत रंग कई उद्देश्यों की पूर्ति करते हैं, जिसमें साथी को आकर्षित करना और संभावित शिकारियों को उनकी विषाक्तता के बारे में चेतावनी देना शामिल है। पाँच शिकारी और शिकार Dragonflies शिकारी और शिकार दोनों के रूप में पारिस्थितिक तंत्र में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। वे पक्षियों, मछलियों और अन्य जानवरों के लिए भोजन स्रोत के रूप में काम करते हुए मच्छरों और मक्खियों जैसे उपद्रवी कीड़ों की आबादी को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। छह प्राचीन कीड़े Dragonflies प्राचीन कीड़े हैं, जिनका इतिहास लगभग 300 मिलियन वर्ष पुराना है। जीवाश्मों से पता चलता है कि उनकी मूल शारीरिक योजना लाखों वर्षों से उल्लेखनीय रूप से अपरिवर्तित बनी हुई है।
सात प्रतीकवाद विभिन्न संस्कृतियों में Dragonflies को अक्सर विभिन्न प्रतीकात्मक अर्थों से जोड़ा जाता है। उदाहरण के लिए, कुछ मूल अमेरिकी परंपराओं में वे परिवर्तन और परिवर्तन का प्रतीक हैं, जबकि जापानी संस्कृति में वे साहस, शक्ति और खुशी का प्रतिनिधित्व करते हैं। आठ संरक्षण कई अन्य प्रजातियों की तरह Dragonflies को निवास स्थान के नुकसान, प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन से खतरों का सामना करना पड़ता है। उनके आवासों की रक्षा करने और उनके अस्तित्व को सुनिश्चित करने के लिए संरक्षण प्रयास किए जा रहे हैं। कुल मिलाकर Dragonflies आकर्षक कीड़े हैं, जो अपनी अविश्वसनीय उड़ान क्षमताओं और पारिस्थितिक तंत्र में महत्वपूर्ण भूमिकाओं के लिए जाने जाते हैं। वे वैज्ञानिकों, प्रकृति प्रेमियों और कलाकारों के लिए समान रूप से रुचि का विषय है।